दूसरों को भला करने वाले मनुश्य को हमेशा कश्टों का सामना करना पड़ता है, क्यूकि हमेशा फल देने वाले विक्ष को ही पथरों की मार सहनी पड़ती है संकसार में कोई भी मनुश्य सर्वगून संपन में नहीं होता, इसलिए कुछ कम्यों को नजरंदास करके रिष्टे बनाये रखने की कोशिश करें जिन्देगी जीने के लिए मिली है, इसे लोग क्या सोचेंगे वो सोचने में बरबाद मत करें जब किसी को देने के लिए कुछ ना हो, तो प्रेंग एवग समान दे, यह भी बहुत बड़ा दान होता है हर छोटा बदलाव बड़ी सफलता का कारन होता है, इसलिए पड़िवर्तन से भय भीत नहीं होना चाहिए अतीत में हुई किसी बुरी घटना के कारन जो लोग जिन्देगी में आगे बरना भोल जाते हैं, वैसे लोग अपने हातों से वो भी खो देते हैं, जो चीजे भविश्य उन्हें देने वाली होती हैं तुम्हारी सबसे बड़ी शक्ति तुम्हारा मन है, इसे जहां लगाओगे सफलता तभी पाओगे प्रेरना का सबसे बड़ा स्रूप आपके अपने विचार होते हैं, इसलिए बड़ा सोचे और खुद को जीतने के लिए प्रेरित करें यदि आप जोखिम नहीं उठातें, तो आप कुछ भी प्राप नहीं कर सकतें, क्यूकि सफलता उनके ही कदम चूंगती हैं, जो जोखिम उठाने का साहस रखते हैं दुनिया में सबसे भाग्यवान वो ही ही, जिसके पास भोजन के साथ भूख है, बिस्तर के साथ नेंद है और धन के साथ धर्व है किसी के प्रती मन में ग्रोध रखने की अपेक्षा, उसे ततकाल प्रकट कर देना अधिक अच्छा है, जैसे पल में जल जाना देर तक सुलगने से अच्छा होता है जुन ने एक नेनए किया था, स्रीक्रिष्ण को चाहिए आगे के सारे नेनए फिर स्रीक्रिष्ण ने स्वयंग कर दिये आपका पहला नेनए ही सबसे महत्यपून होता है अगर लोग आपसे खुश नहीं है तो परवा मत कीजिए आप इस संसार में किसी का मनुरंजन करने नहीं आए है जिन्होंने आपको कश्ट दिया कश्ट तो उन्हें भी मिलेगा और यदि आप भागे शाले रहे तो इश्वर आपको ये देखने का मूंका भी देगे गीता में लिखा है समय और भागे दोनों परिवर्तन शिल है इन पर कभी अहंकार नहीं करना चाहे जुकने का अर्थ यह नहीं कि आपके सम्मान हो दिया हर किमती चीज उठाने के लिए जुकना परता है खुद में थोरा स्वाभिमान होना जरूरी है बरना लोग तुम्हें वहा भी दवाने की कोशिश करेंगे जहां अधिकार तुम्हारा है उपरवाला देखकर भी देखता है और लेकर भी देखता है इसलिए मिल जाने पर घमन ना करें और छेन जाने पर धैरिय ना कोई समझदारी की बातें सिर्फ दो ही लोग करती है एक वो उम्र के अधिक ही और दूसरी वो जिनें कम उम्र में वोकर खाई है अच्छा बेवहार ही इंसान का असली गहना है सुन्दर्ता तो उम्र और हालात के साथ बदल जाती है